हेई गाइज, विल्कम वेक्टो er चैनल प्राची विलुष्ष्क रीडियो हम देली खाना बनाते हैं खाना बनाते हैं, बहुँत सारे इंग्रीडेन्ट यूज़ करते हैं लेकिन खाना बनाने में एक इंग्रीडेन्ट जो है वो मोस्ली हर टाम यूज़ होता है नमख आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पिंग सॉल्ट के बारे में पिंग सॉल्ट बनता कैसे है और ये इतना महंगा क्यूं होता है और आपको रेगुलर जो सॉल्ट हम घर मी यूज करते हैं उसको छोड़के ये वाला सॉल्ट क्यूं यूज करना चाहिए कोई चीज महेंगी है तो उसके पीछे कोई न कोई कारण तो जरूर होता है हम घर में जो सफेद नमग या सेंधा नमग या सेंधा नमग यूज करते हैं वो बहुत ही सस्ता आता है क्या वजा है कि यह सौल्ट को बनी में कितना टायम लगता है जो केसर के जो फूल होते हैं उस एक फूल में सिर्फ तीन स्ट्रेंज से केसर के निकलते हैं वो भी फूल मुझाने के पहले ही आपको उसे बहुती केरफुल तरीके से निकालना पड़ता है एक चम्मच केसर बनाने में आपके 60-65 फूल अराम से लग जाते हैं यही कारण है कि केसर इतना मेंगा होता है इन दा सेम वे अगर वाइट सॉल्ट इतना सस्ता है तो उसका यह मतलब है कि वो बहुती असानी तरीके से मिल जाता है और उसमें बहुत जादा प्रोसेसिंग भी रहती है और वो हमारी हेल्थ के लिए उतना अच्छा नहीं है और बात करें पिंक सॉल्ट की तो वो इतना मेहंगा इसलिए है क्योंकि यह सॉल्ट जो है 200 साल में बनते हैं और यह जो सॉल्ट है जमीन के बहुत जादा गहराई में मिलते हैं इसके जो ऊपर की लेयर है वोल कैनों और आइस से कवर रहती है जिसके कारण यह जो सॉल्ट है वो बहुत जादा सुरप्छित रहते हैं इसमें इंप्यूरिटी की कोई भी संभावना नहीं होती है वही पर अगर नॉर्मल सॉल्ट की बात करें नॉर्मल सॉल्ट जो है समुद्र से हमें अर्षानी से मिल जाता है उसे मर्शीन द्वारा निकाला जा सकता है और उसकी जो एंप्यूरिटी है उसको प्रोसेस करके क्लीन किया जा सकता है अब अगर हम बात करें पिंक सॉल्ट की तो इस पिंक सॉल्ट को किसी भी मर्शीन के द्वारा नहीं निकाला जा सकता इसे इनसान खुद नीचे जमिन के जो लेयर है उसके बहुत ही गहराई में जाके खुद अपने हाथों से इसे निकाल के ला सकता है पूरे वर्ड में साथ ऐसी माइन से जहां जो है पिंक सॉल्ट रेडी होता है चुकि यह जमिन के इतनी गहराई में होता है और इनसान इसे किसी मर्शीन के द्वारा नहीं अपने ही हाथों से निकाल के लाता है इसलिए इस सॉल्ट में इंपूरिटी की कोई भी गुंजाईश नहीं होती है और यही कारण है कि यह पिंक सॉल्ट जो है इतना कॉसली एविलेबल होता है यह आप के उपर निर्भर करता है कि आप अपनी डे टो डे लाइफ में कौन सा सॉल्ट यूज करें अगर आप मुझसे पूछेंगे कि हमें कौन सा सॉल्ट यूज करना चाहिए तो मैं तो भई पिंक सॉल्ट को ही रिकमेंट करूंगी क्योंकि वाइट सॉल्ट के कोई भी हेल्थ बेनिफिट नहीं है बलकि आपको इसके साडिफेक्स ही मिलेंगे साथ ही साथ वाइट सॉल्ट को कंजेप्शन से आपको बलोटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है वहीं पिंक सॉल्ट आपको बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट देता है और साथ ही साथ अगर आपको बलोटिंग की प्रॉब्लम रहती है तो pink salt उसे relief आपको दिलाता है अब आप कैसे पहचाने कि कौन सा pink salt जो है वो original है वो मैं अभी आप लोगों को बताती हूँ मेरे पास जो salt है वो Puro brand का है आप किसी भी brand का salt ले सकते हैं लेकिन जो जैसा कि मैंने पहले बताया कि उसमें mention होना चाहिए कि इस salt में 84 minerals है यही इस salt की पहचान है pink salt good for digestion होता है health के लिए बहुत अच्छा होता है और यह एकदम natural होता है unrefine होता है इस salt का pH level 7 से जादा होता है आप अपने health के लिए यह छोटा सा change तो जरूर कर सकते हैं अपना regular white salt को छोड़के इस pink salt को अपने kitchen का एक हिस्सा बना दीजे अब आप बोलेंगे कि हम जो डेली नमक खाते वो इतना सस्ता है 20 रुपय का है और यह जो है 100 रुपय का है अगर वही आप अच्छा यूज करेंगे तो आपके जो बाकी चीज आप यूज कर रहे हैं उसका भी absorption अच्छे से होगा साथ ही साथ आपको उसके और ज्यादा benefit मिलेगे मैंने अपने health के तरफ एक कदम बढ़ाया वाइट सॉल्ट को रिप्लेस करके पिंक सॉल्ट एड़ करके तो आप भी यह कदम जरूर बढ़ा है अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा इंफोमेटिव लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए में वीडियो को सब्सक्राइब को ऐदेगा है